हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी थर्टी सिक्स साइज़ का। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है और बहुत ही सिंपल और आसान नेक डिज़ाइन बनाएंगे हम यहाँ पर। अस्तर के कपड़े को हमने इस तरीके से डबल फोल्ड करके रख लेना है। कपड़े के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा है, ये देखिए इस तरीके से। और मैं यहाँ पर छत्तीस साइज़ का बैक पार्ट का कटिंग कर रही हूँ। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। ऊपर से मैंने एक लाइन ड्रॉ कर लिया है यहाँ पर और शोल्डर का मेजरमेंट लेंगे। शोल्डर लिए हैं साढ़े पाँच इंच, यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच पर मार्क करेंगे और आर्म होल लिए हैं पौना छः इंच। तो इस तरीके से देखिए मैंने शोल्डर एंड आर्म होल की मार्किंग यहाँ पर कर ली है। अब हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट होगा नौ इंच और डेढ़ इंच का मैंने एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन। मार्जिन अगर आप चाहें तो दो इंच भी ले सकते हैं। हाफ इंच बाहर की तरफ लेते हुए तिरछी लाइन बनाएंगे और बाहर वाली लाइन से ही आर्म होल की गुलाई करेंगे। कमर का मेजरमेंट लेंगे। कमर है तीस इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। तो मैंने मार्किंग यहाँ पर कंप्लीट कर ली है और अब हमने कर लेना है इसे कट। तो इस तरीके से इसे कट करेंगे। मेन फैब्रिक पर रखकर इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए मेन फैब्रिक पर मैंने इसकी कटिंग कर ली है और अब हमने गले का मेज़रमेंट लेना है। तो गले की जो चौड़ाई है नेक विड्थ रखेंगे ढाई इंच, टू पॉइंट फाइव इंच। गले की टोटल लंबाई रखनी है दस इंच। तो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। नीचे से नेक विड्थ तीन इंच लेना है और गले की लंबाई और चौड़ाई अपने अकॉर्डिंग आप बढ़ा घटा सकते हैं जितनी भी आपको लेनी है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर राउंड शेप दे रही हूँ। अगर आप इसे थोड़ा ब्रॉड नहीं रखना चाहते हैं तो ये जो मैंने चौकोर बॉक्स बनाया है उसी के अंदर आप गले को ड्रॉ कर सकते हैं। मैंने इसे थोड़ा सा बाहर की तरफ फैलाते हुए नेक को ड्रॉ किया है। गले की कटिंग कर ली है। अब इसमें मैं पेपर पेस्टिंग लगाऊंगी। पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ रख लिया है और एज it is यहाँ पर हमने मार्किंग करनी है। गले की मार्किंग मैंने यहाँ पर कर ली है। इसके बाद देखिए क्या करना है, बाहर की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को मैंने कट कर लिया है। इसके बाद अब हम पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से अस्तर वाले एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर रख के अटैच करेंगे। अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को साथ में यहाँ पर हमने अटैच कर देना है। सबसे पहले सिलाई नेक के ऊपर लगानी है, फिर हम लगाएंगे बाहर की तरफ से। बाहर वाली सिलाई लगाते समय आप हाथ से फिनिशिंग करते जाएं ताकि अंदर की तरफ कोई भी सल या क्रीज बिल्कुल भी ना आए।
सिलाई लगा लेने के बाद हमने जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बाहर की तरफ निकल रहा है उसे कट करके निकाल देना है। ये देखिए, जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हमने कटिंग करके निकाल देना है। अब मैं यहाँ पर पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट अटैच कर रही हूँ। तो अस्तर के कपड़े को और पेपर पेस्टिंग को हमने साथ में अटैच कर लेना है। इस तरीके से एक रफ स्टिच लगा दी है कॉर्नर पे। इसके बाद मैं इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर रही हूँ। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है और छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं ताकि इजीली कपड़ा फोल्ड हो जाए। अब मैं कर रही हूँ इसे फोल्ड। तो इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर लेना है। अब इसे नेक के ऊपर हम अटैच करेंगे। तो इस तरीके से रखना है, दोनों तरफ से अच्छे से बराबर करते हुए पिन के साथ इसे अटैच करेंगे, उसके बाद ही सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, एक पैर का मार्जिन लेते हुए हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। अब देखिए, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हमने कटिंग करके निकाल देना है और पूरे ही नेक के ऊपर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। तो इस तरीके से हमने नेक पर कट लगाने हैं। अब अस्तर के कपड़े को एक सिलाई हमने इस तरफ करते हुए लगा लेनी है इस तरीके से। अब गला पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग की लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से। गला मैंने यहाँ पर रेडी कर लिया है। अब इसका डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसे अच्छे से डबल फोल्ड करना है और चौक से मार्किंग करनी है। तो जितनी दूरी से आप पैटर्न को अटैच करेंगे उतनी ही गैप यहाँ पर देते हुए हमने सिर्फ यहाँ मार्किंग कर लेनी है। तो मैं इतनी दूरी से यहाँ पर डिज़ाइन लगाऊंगी। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है। इसे डबल फोल्ड करते हुए दूसरी तरफ भी मार्किंग हमने कर लेनी है। थोड़ा सा थपथपा देंगे तो मार्किंग दूसरी तरफ भी आ जाएगी। फिर इसे डार्क कर लेंगे इस तरीके से।
डार्क कर लेने के बाद अब हमने यहाँ पर इसे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। एक पट्टी ली है मैंने डेढ़ इंच की चौड़ाई में, इसे हमने आधा इंच का गैप रखते हुए सिलाई लगाया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। अब मैं इस पट्टी को पलट के सीधा करूँगी तो सुई धागे से हमने पट्टी को पलट कर सीधा कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से पट्टी को पलट के मैंने सीधा कर लिया है और और भी पट्टी हमने इसी तरीके से बनानी है, इसके लूप कट करेंगे। तो लगभग डेढ़ इंच की लेंथ में आपको पट्टी को कट करना है और और भी पट्टी इसी तरीके से बना लेनी है। ये देखिए मैंने बना लिया है, इसे साइड में रखा है, फिर एक पैटर्न लिया है मैंने। कपड़े के पीसेस लिए हैं, इनकी लंबाई चौड़ाई 2.5 इंच है, ढाई इंच है और इन्हें हमने इस तरीके से फोल्ड करते हुए डिज़ाइन तैयार करनी है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरा ही पैटर्न हमने तैयार कर लेने हैं। तो ये छोटे छोटे फ्लावर मैंने तैयार कर लिए हैं और इनका एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें कट करना है और भी मैंने यहाँ पर बना के रखे हैं इस तरीके से। अब इन्हें लगाना शुरू करेंगे। तो जो मार्किंग है, मार्किंग के ऊपर हमने इसे लगाना है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर लगाएंगे। ऊपर गले के यहाँ से आधा इंच का गैप छोड़ते हुए आपको इन्हें लगाना है। तो बिल्कुल पास पास में ही मैं यहाँ पर इन्हें अटैच कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से दोनों तरफ गले के हमने ये पैटर्न इसी तरीके से अटैच करना है। आप अगर बाद में चाहें तो इनके ऊपर छोटे छोटे मोती भी अटैच कर सकते हैं, जिससे इसका लुक जो है वो और भी अच्छा दिखेगा। और दूसरी तरफ से भी देखिए मैंने इसी तरीके से इन्हें अटैच कर दिया है। अब ये जो डिज़ाइन है, इनके ऊपर हमने जो पट्टियाँ बनाई थी वो आपको लगानी है। इसका जो मुंह रहेगा वो आप गले की तरफ रखिएगा। ये देखिए इस तरीके से। तो इन्हें भी हमने थोड़ी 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 दूरी पर अटैच कर लेना है। ये देखिए पूरा नीचे तक हमने अटैच कर लेना है पट्टियों को। पट्टियों को मैंने अटैच कर दिया है। इसके बाद मैं इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर रही हूँ। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट था कपड़े का वो मैंने कटिंग कर लिया है और इसी तरीके से पट्टियों को दूसरी तरफ से भी अटैच कर लेंगे। इसके बाद अब हमने यहाँ पर लेस अटैच करनी है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने लेस को अटैच कर लेना है।
जब हमने ये डिज़ाइन बनाया था और जो पट्टियाँ लगाई थी, उनका जो जॉइंट है, वो पूरा ही लेस से कवर हो जाना चाहिए। इस तरीके से आपको लेस लगानी है। तो दोनों तरफ हमने इसी तरीके से लेस अटैच करना है। ये देखिए, लेस मैंने अटैच कर ली है। इसके बाद अब हमें क्या करना है, ये जो हमने पट्टियाँ अटैच की हैं, यहाँ पर हमने रेडीमेड वाली डोरी लगानी है। तो सेफ्टी पिन की मदद से आप यहाँ पर डोरी अटैच करें। पहले मैं ये प्लेट्स लगा रही हूँ। तो दोनों तरफ मैंने चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगाया है। इसके बाद नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच करनी है हमें। नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए कमर पट्टी को अटैच करेंगे। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे और अब हमने कमर पट्टी को कर लेना है अंदर की तरफ फोल्ड। तो ये पैटर्न हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम डोरी। तो डोरी आप कपड़े की बनाकर भी ले सकते हैं या रेडीमेड वाली डोरी भी ले सकते हैं। तो मैंने रेडीमेड डोरी ही ली है। ये देखिए, एक एक लूप में से निकाल लेंगे और नीचे आने पे आपको इसमें इसे क्रॉस में कर लेना है। ये देखिए, यहाँ तक मैं डोरी को सीधा ही लगाऊंगी, उसके बाद मैं इसे क्रॉस में कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से, तो ये डिज़ाइन भी बन जाएगा यहाँ पर और डोरी भी आप इस तरीके से अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, नीचे से इसका जो डिज़ाइन है वो जिगजैग वाला रहेगा। तो यहाँ पर हमने लास्ट वाले लूप में भी डोरी को अटैच कर दिया है। सेम आपको इसी तरीके से दूसरी तरफ भी डोरी को अटैच करना है। नीचे की तरफ जितना रखना चाहे उतना रखते हुए बाकी डोरी को आपको कट कर देना है ऊपर से। और अब मैं यहाँ पर भी डोरी को इसी तरीके से अटैच कर रही हूँ। दोनों तरफ मैंने डोरी को अटैच कर दिया है और इसके बाद अब देखिए हमें क्या करना है। यहाँ पर नीचे की तरफ आप अपनी पसंद से लटकन बनाकर लगा सकते हैं। तो मैं सिंपल चौकोर कपड़े की लटकन यहाँ पर लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। सेम इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी लटकन अटैच कर देनी है। और यहाँ पर आप चाहें तो डोरी को फिक्स कर सकते हैं या फिर नॉट लगाकर बांध सकते हैं। फिक्स करने के लिए यहाँ पर आप सिलाई लगा सकते हैं इसमें। तो मैं सिंपल नॉट लगा देती हूँ और ये डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।